सभी को नमस्कार। आज हम सभी कक्षा पाँच विषय हिंदी का प्रथम पाठ पढ़ेंगे। हम भारत के भरत, यानी कि हम सभी भारत के बच्चे। हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है। साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। यानी जैसे सबसे पहली लाइन है कि हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से, यानी कि हम भारत के भरत। भरत जो शब्द है ना, भरत शब्द चक्रवर्ती सम्राट दुष्यंत के पुत्र के लिए ये शब्द आया है। चक्रवर्ती सम्राट दुष्यंत का जो पुत्र था उसके लिए ये भरत शब्द आया है। शेरों की संतान से, शेरों शब्द बहुवचन है, एक शेर के लिए तो अपन शेर कहते हैं, शेरों शब्द आया तो बहुत सारे शेरों के लिए आ गया ये। संतान शब्द का अर्थ औलाद या संतति होता है, यानी कि हम भारत के भरत खेलते शेरों की संतान से। कवि कहता है कि हम भारतवासी सम्राट दुष्यंत के प्रतापी पुत्र भरत के समान शक्तिशाली हैं। कवि क्या कहते हैं? कवि कहते हैं कि हम भारतवासी सम्राट दुष्यंत के प्रतापी पुत्र भरत के समान शक्तिशाली हैं। शेरों की संतान से हम शेरों के बच्चों से खेलने का साहस रखते हैं। हम जो भारत के बच्चे हैं वो सभी शेरों के बच्चों के साथ खेलने का क्या रखते हैं? साहस रखते हैं। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। हमारा देश जो है, हमारे देश हिंदुस्तान के समान दुनिया का कोई भी देश नहीं है। हिंदुस्तान के समान दुनिया का कोई भी देश नहीं है, यानी हमारा देश सबसे श्रेष्ठ देश है या सबसे अच्छा देश है, इसके समान दूसरा कोई सा भी देश नहीं है। इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है। इस मिट्टी में यानी कि मिट्टी, इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है, यानी इस धरती पर, इस जो भारत की भूमि की जो ये धरती है, इस पे जन्म लेना बड़े ही गर्व की बात है। कवि कहते हैं कि भारत की भूमि में जन्म लेना बड़े ही गर्व की बात है। साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। साहस और वीरता अपने पुरखों, पुरखों जो शब्द है वो पूर्वजों के लिए आया है, पूर्वज जो रहते हैं ना उनके लिए आया है। और सौगात जो शब्द है उसका अर्थ होता है उपहार या भेंट। और साहस शब्द का अर्थ होता है हिम्मत, कि साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। कवि कहते हैं कि हमें साहस और वीरता के जो गुण हैं, वो हमारे पूर्वजों से विरासत में प्राप्त हुए हैं या हमारे पूर्वजों ने हमें उपहार स्वरूप दिए हैं। क्या कहते हैं कवि? कवि कहते हैं, हमें साहस और वीरता के जो गुण हैं, हमारे अंदर जो साहस और वीरता के जो गुण हैं, वो हमारे पूर्वजों से विरासत में या उपहार के स्वरूप में हमें प्राप्त हुए हैं। एक बार मैं इस पूरे का ही वापस हिंदी अनुवाद बता देती हूँ। कवि कहते हैं कि हम भारतवासी सम्राट दुष्यंत के प्रतापी पुत्र भरत के समान शक्तिशाली हैं। हम शेरों के बच्चों से खेलने का साहस रखते हैं। हम जो है वो शेरों के बच्चों के साथ खेलने का साहस रखते हैं। हमारे देश हिंदुस्तान के समान दुनिया का कोई भी देश नहीं है, यानी इससे श्रेष्ठ देश कोई भी नहीं है। आगे कि इस मिट्टी पर, यानी भारत की भूमि पर जन्म लेना बड़े ही गौरव की बात है और हमारे अंदर जो गुण है, साहस और वीरता के जो गुण है, वो हमारे पूर्वजों से हमें प्राप्त हुए हैं, यानी उपहार के स्वरूप में हमारे पूर्वजों ने हमें इन गुणों को दिया है। आगे। बड़ी बड़ी ज्वालाओं से कम नहीं यहाँ चिंगारियाँ, कांटे पहले फूल बाद में देती है फुलवारियाँ। कभी दहकते कभी महकते जीते मरते शान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। अब जो ज्वालाओं शब्द आया है ना, ये ज्वाला शब्द सूरवीर या योद्धाओं के लिए आया है और जो ये चिंगारियाँ शब्द है, ये चिंगारियाँ छोटे बच्चों के लिए शब्द आया है। किसके लिए आया है? छोटे बच्चों के लिए कि बड़ी बड़ी ज्वालाओं से कम नहीं यहाँ चिंगारियाँ। कवि बच्चों की वीरताओं का वर्णन कर रहे हैं इसमें। इसमें कवि बच्चे की वीरता, जो बच्चे हैं यहाँ के, उनकी वीरताओं का वर्णन करते हुए कहते हैं कि हम छोटी छोटी चिंगारियाँ बड़ी बड़ी ज्वालाओं का डटकर मुकाबला करती है कि यहाँ के जो छोटे छोटे वीर बच्चे हैं वो भी बड़े बड़े योद्धाओं से कम नहीं है। वो भी बहुत ही समय आने पर या संकट आने पर वो भी मदद करने वाले हैं या वो भी मातृभूमि के लिए मर मट, मर मिटने वाले वीरों में से वीर है। यानी यहाँ के जो छोटे बच्चे हैं वो भी श्रेष्ठ है, वो भी किसी से कम नहीं है। कांटे पहले फूल बाद में देती है फुलवारियाँ। क्या कहते हैं कवि कि कांटे पहले फूल बाद में देती है फुलवारियाँ, यानी यहाँ जो बगीचे हैं, बगीचे में फूल से पहले कांटे आ जाते हैं, पहले तो कांटे लगते हैं उसमें, फिर फूल आते हैं। यानी कि हम कठिन संघर्ष करके सफलता पाते हैं, कठिन मेहनत करके हम सफलता प्राप्त करते हैं। आगे क्या है कि कभी दहकते कभी महकते जीते मरते शान से। कवि कहते हैं कि हम कभी अंगारे बनकर दहकते हैं तो कभी फूलों के समान खिलकर खुशियाँ फैलाते हैं। कभी तो हम अंगारे बनकर दहकते हैं और कभी हम फूलों के समान खिलकर खुशियाँ फैलाते हैं। जीते मरते शान से, जीते मरते शान से, यानी कि अपने देश के लिए हम जीते और मरते भी शान से हैं। अगर कहीं पे भी हमारे देश के लिए हमें मर मिटना पड़े तो भी हम शान से ही मरते हैं। और हमारे देश दुनिया, हमारे देश हिंदुस्तान से बढ़कर इस दे, इस दुनिया में कोई सा भी देश नहीं है। एक बार मैं वापस इसका आपको हिंदी अनुवाद बताती हूँ। कवि बच्चों की वीरता का वर्णन करते हुए कहता है कि कवि बच्चों की वीरता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि हम छोटी छोटी चिंगारी बड़ी बड़ी ज्वालाओं का डटकर मुकाबला कर सकते हैं। यहाँ की, यहाँ के जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी वीर, वीरों से कम नहीं है। यहाँ बगीचे में जो फूल है, फूलों से पहले यहाँ कांटे निकल आते हैं। हम कठिन मेहनत करके सफलता प्राप्त करते हैं। हम कभी अंगारे बनकर दहकते हैं तो कभी फूलों के समान खिलकर खुशियाँ फैलाते हैं। हम अपने देश के लिए शान से जीते और मरते हैं, यानी कि हम अपने देश के लिए शान से जीते और मरते हैं। संसार का कोई भी देश हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है। संसार का कोई भी जो देश है वह हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है। आगे पैराग्राफ। कूद समर में आगे आए जब भी हम ललकार ने, उंगली दांतों तले दबाई अचरज से संसार ने। सदियों से बनते आए हैं हम पन्ने इतिहास के, त्याग और बलिदान हमारे व्रत है बारह मास के। जब भी निकला हीरा निकला यहाँ किसी भी खान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। यानी कहने का मतलब यह है, अब जैसे इस लाइन में आ गया कि कूद समर में आगे आए जब भी हम ललकार ने। समर शब्द का अर्थ युद्ध होता है। क्या होता है? युद्ध। समर शब्द का अर्थ युद्ध होता है। कि कवि क्या कहते हैं कि जब भी जब भी हमें युद्ध के लिए ललकारा है या हमें चुनौती दी है तो उंगली दांतों तले दबाई अचरज से संसार ने, यानी कि हम जब भी हमें युद्ध के लिए ललकारा है और हम युद्ध भूमि में लड़ने के लिए उतरे हैं तो हमारी प्राक, हमारी वीरता और हमारे पराक्रम को देखकर सारे संसार, सारा संसार ही आश्चर्यचकित रह गया है। सदियों से बनते आए हैं हम पन्ने इतिहास के। कवि क्या कहते हैं कि हम सदियों से इतिहास बनाते आए हैं। हमारे इस धरती के जो वीर है, उन्होंने अपनी वीरता से तथा अपने बलिदान से सदियों से, वर्षों से अपने इतिहास में अपना नाम दर्ज करवाया है, यानी इतिहास में अपना नाम अमर कराया है। त्याग और बलिदान हमारे व्रत है बारह मास के। बारह मास यानी हम कह सकते हैं हर समय। कवि कहते हैं अपनी मातृभूमि के लिए त्याग और बलिदान की जो भावना है, कवि कहते हैं हमारी मातृभूमि के लिए त्याग और बलिदान की भावना ही हमारे जीवन की क्या है, प्रतिज्ञा है, यानी हमारे जीवन की प्रतिज्ञा है या हमारे जीवन का एक कठोर व्रत है कि हमारी, हमें हमारी मातृभूमि के लिए त्याग और बलिदान की मन में भावना रखनी चाहिए। जब भी निकला हीरा निकला यहाँ किसी भी खान से। कवि कहते हैं कि इस मातृभूमि की खानों से हीरे जैसे अमूल्य रत्न ही निकलते हैं। कहने का अर्थ यह है कि इसकी मिट्टी से महान देशभक्तों का ही जन्म हुआ है। इसकी मिट्टी से यानी इस देश की मिट्टी से महान देशभक्तों का ही जन्म हुआ है। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से, कि इस संसार में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो भारत से श्रेष्ठ है, जो अपने हिंदुस्तान से भी श्रेष्ठ देश है। आगे अब एक बार मैं इसका वापस बता रही हूँ आपको इसमें कि कवि कहता है कि हम जब भी हमें किसी ने युद्ध के लिए ललकारा है या हमें चुनौती दी है तो हमारी वीरता और हमारे पराक्रम को देखकर संसार भी आश्चर्यचकित रह गया और अपनी मातृभूमि के लिए त्याग और बलिदान की भावना ही हमारे जीवन की प्रतिज्ञा है। इस मातृभूमि की खानों से हीरे जैसे अमूल्य रत्न ही निकलते हैं। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि इसकी मिट्टी से महान देशभक्तों ने ही जन्म लिया है और सारे संसार में कोई भी देश हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है या हिंदुस्तान से श्रेष्ठ नहीं है। आगे, यह धरती जो माँ है अपनी, हमें जान से प्यारी है। हर बालक के जिम्मे इसकी चौकस पहरेदारी है। बोलो मेहनत खूब करेंगे, कठिन परीक्षा आई है। माँ का दूध पिया है जो, सौगंध उसी की खाई है। इसी उम्र में परिचय पालें हम श्रम से बलिदान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। अब कवि क्या कह रहे हैं पहली लाइन में, पहली जो पंक्ति है इसमें, कि ये धरती जो माँ है अपनी, हमें जान से प्यारी है। जान शब्द का अर्थ होता है प्राणों से भी, कि ये जो मातृभूमि है, हमारी जो मातृभूमि है, हमें अपने प्राणों से भी अधिक प्रिय है। हर बालक के जिम्मे इसकी चौकस पहरेदारी है। जिम्मे शब्द का अर्थ होता है जिम्मेदारी, और चौकस पहरेदारी का अर्थ होता है सावधानी के साथ, सावधानी के साथ रखवाली करने वाला, सावधानी के साथ रखवाली करने वाला। कवि क्या कहते हैं कि इसकी सावधानी और सतर्कता के साथ रक्षा करने की जिम्मेदारी हम सभी बच्चों की है। हम सभी बच्चों की क्या है? सावधानी और सतर्कता के साथ रक्षा करने की जिम्मेदारी है हमारी। बोलो मेहनत खूब करेंगे, कठिन परीक्षा आई है। कवि कहते हैं कि बच्चों से बच्चे कहते हैं कि हमारे सामने देश की रक्षा और विकास करने की कठिन परीक्षा का समय है। देश की रक्षा और विकास की कठिन परि, कठिन परीक्षा का समय है। बोल, <clears throat> माँ का दूध पिया है, सौगंध उसी की खाई है। अतः कवि क्या कहते हैं, जिस माँ का दूध पिया है उसी की कसम खाकर अपने देश की रक्षा के लिए तैयार रहें। जिस माँ का हमने दूध पिया है उसी की सौगंध खाकर या कसम खाकर हम कहते हैं कि देश की रक्षा के लिए हमेशा हम तैयार रहेंगे। इसी उम्र में परिचय पालें हम श्रम से बलिदान से, यानी इस छोटी सी आयु में या छोटी सी उम्र में भी मेहनत और बलिदान का अर्थ हम जान लें। छोटी सी उम्र में ही मेहनत और बलिदान का अर्थ हम जान लें। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से, यानी इस संसार में कोई भी देश हिंदुस्तान से बढ़कर नहीं है। एक बार वापस मैं इसका हिंदी अनुवाद बताती हूँ आपको। कवि कहते हैं कि मातृभूमि हमारी भारत भूमि हमारी मातृभूमि है, यानी जो धरती है वो हमारी माँ के समान है, मातृभूमि है, जो हमें अपने प्राणों से भी अधिक प्यारी है या प्रिय है। इसकी सावधानी और सतर्कता के साथ रक्षा करने की ज़िम्मेदारी हम सभी बच्चों की है। हमारे सामने देश की रक्षा और विकास करने का विकास करने की कठिन परीक्षा का समय है। अतः हम खूब परिश्रम या खूब मेहनत करने का संकल्प लेते हैं। जिस माँ का दूध पिया है, उसी की कसम खाकर अपने देश की रक्षा के लिए तैयार रहें। इस छोटी आयु में ही परिश्रम या मेहनत और बलिदान का अर्थ जान लें और इस संसार में कोई भी देश अपने हिंदुस्तान से श्रेष्ठ देश नहीं है। धन्यवाद।